यालो फ्रेंड वर्कम्टेम के गार्डिन तो आप सब करेंगे ठीक होंगे मसता होंगे बोलने मिछ ब्युक्ति हो जह तो मैं आपके रहेगा पहर चुकत धन्डेंगकार करें आज में तो आप लोग वीडियो में लासर्वने जाएगा और वीडियो को पूरे देख देखें तो मैं आप लोगों को दिखा दूँ कि देखिए मेरा फस्ट टाइम आज ये इतना बड़ा, मेरा एलो गोलर का फ्लावर वार खिला हुआ देख सकते हैं, आप कितना बड़ा है इसका फ्लावर और कितना खुबसूरत लग रहा है, ये पहला फ्लावर मेरा है और अब बट्स अभी से काफी साली लग चुके हैं देख लीजिए长 इधर शाइट भी लग गई हैं इधर शाइट भी लग चुकी और अच्छे खासे बड़े बड़े से फ्लावरिंग करें तो आप लोगों को जो मैं फटलेजर बताने जा रही हूं आज आप लोग उसका एंजाइम भी अब बना सकते हैं और फटलेजर भी दोनों चीज बनती हैं तो आप लोग उसको जरूर ट्राइ करिएगा सब की घर मे याता है कीचन में कीचन से ही है तो पहले मैं आप लोगों को अपने सारे फ्लावर दिखाऊंगी फिर बाद में अपने फटलेजर के बारे में दिखाऊंगी किस चीस के बाद कर रही थे एक यह देखिए कितना सुन्धर एड़ करार का गुज्जे में खिल गया है तो ऐसे प्लावर चाहिए और इधर यह खेली हुई है मेरे उफोर्विया के फ्लावर और इधर देख लीजेई आप यह चाणरी चाहिना जोरा टीकोमा और यह खिल गया है इधर जोरा तो इतने सारे अगर आपको भी फ्लावर चाहिए तो मेरा ये जो में फटेलेजर आप ़ोगों को बताने चाहर thirty's को जरूर आप फालो करhie मैंे इसके चलके निकाल करके इसमें, अपने फ्लांटों के लिए जो अंदर का षीता हैं, जो चलके काटके हम कचड़े में फेंग देंगा एता कि तो इस तरह से आगर आप भी छीलते हैं तो उसको कचड़े में मत तेंकेगा अपने प्लांटों के लिए उसको निकाल लीजे और देखे कितना एकडम से रिड़ तो इसको डालना है पहले आप लोगों को इसमें से पानी अड़ करना है यह एकडम पेवर है अब इसमें से एक लीटर पानी में आप इसको थोड़ा सा डालिएगा और एक वालती पानी में आप इसको पूरा आड़ करें जितनी है मेरी गिलास है आप देख सकते हैं और पूरा डाके आप सभी प्लांटों में अपने दे सकते हैं यह इतना पावर्फुल फटिलाइजर है इतना अपने प्लांटों में अपने अपने प्लांटों में अप्लाइजर करें जैसे हमा खाते हैं हमारी लिए कितना फाइदे बंद मस्तिक के लिए सेहत के लिए सबसे ज़्यादा लोग जो चुकंदर का जूस बना के पीते हैं चुकंदर खाते हैं और खाली भी खाते हैं और भोजन के साथ सलात में लेते हैं तो हमारे सरीर के लिए कितना फायदे बंद इसी तरह से ये चुकंदर हमारे प्लांटों के लिए बहुत ज़्या और इसी तरह से हमारा फैल्दी रहेंगे जिस तरह से हमारे श्रीच में होती है टाकत वह करेंगा और फ्लावरिंग भी बहुत सारी करेंगा और अगर आप फल वाले और सब्जी वाले प्लांटों में डार रहेंए तो आपका वो फ रहा रहा रहेगा सब्जी से लद रहेगा आपका є बहुत पाउर फुल यह फटलração आप वह जरूर ट्राइ करिए और आप इस सभी तरह के प्लांटों में इसको डाले इसको बेस्ट मत फेंकिए देखिए कितना रेड निकला हुआ इसका पानी एकदम से रेड निकल गया है इसको खराब समझ के मत फेंकिए यह आप तो डेली खाते हैं तो यह चिलके आप निकाल के फे उसके और हमारे एक आइन्द सब्सेड़ आयर्न इसमें भर पूरा पाई जाता है तो ये हमारे प्लांटों के ही बहुत प्रेंदrio अर इसको हम लगा देंगे तु यह इत्व हम्हाों के लिए ग्रोठ किया हुए कुछ पतियां तो ये पतियों को मैं ॥ानि और और अभी ये पानी निकाल करके और और फिर से इसी पानी में मैं इनको ढाल दूंगी आप देखे किए मैंने पानी ले लिया है अब — देखे तुम पूरा पानी रेड हुआ जा रहा है देख लीजे आप एक दम से पूरा मेरा पानी जितना था फूरा रेड हो चुका है अब इसको हम अपने इस ग्लास में डाल लेंगे और जितना भी आप इसमें से पानी आड़ करना चाहिए उतना आड़ कर सकते हैं और आप सभी तरह के अपने प्लांटों में डाल सकते हैं देख लीजे ये मैंने इसमें से डाल दिया है इतने भी आपके फूल वाले पौध हैं आप सभी में डाल सकते हैं तो अब आप बताईए आप लोगों को मेरे यह फिट लेजर कैसा रहा लगा कमेंड में बताईएगा और फ्री का है आप लोगों को ज़्यादा महिनत नहीं करनी वैसे भी आपने लिए आप चिलके निकाल के ही खाते हैं तो वो चिलके बेश्टना फेक करके अपने प्लांटों के लिए और दो दिन या एक रात के लिए डाल दीजे एक रात में ही एकदम से एकदम रेड निकल आएगा पानी और आप लोगों को अपने प्लांटों के अप आपके घर में डेली आता है अगर नहीं आपाता है जब भी आता है लोग बूर पस्तेजिक्राइब आप इनकार करके आप अपने लॉड़ doctor जरूर डाली विस्काइब इनकार के अपने प्लांटो में जरूर डालीका फ्रेंड वह तो आपका दिल देख करके खुस हो जाएगा अगर सब्जी बाले पौधे में डालते हैं तो उसमें सब्जी जब अन्गिंतिल लगेंगी तो आप उनको देख के खुस हो जाएंगे तो इसलिए ये मेरी टिप्स आप जरूर फालो करिएगा और ये रामबाड है आपके प्ला लाइक शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करेंगा और ये फटे लाइजर आप लोग जरूर ट्राइब करिएगा अम्रत है आपके प्लांटों के लिए अम्रत है तो बाए बाए